हेलो स्टूडेंट्स, हम ADVANCED CALCULUS का chapter-8 कर रहे थे, कर्व इन स्पेस। हमने अभी तक एक्सरसाइज 8.4 तक किया था। हमारी लास्ट एक्सरसाइज रहती है जो हम स्टार्ट करेंगे अभी। ये देन हमारा चैप्टर कंप्लीट हो जाएगा और आपका यूनिट फोर्थ से कंप्लीट एक क्वेश्चन अटैम्प्ट हो जाएगा आपका ये चैप्टर करने के बाद। इनफ है ये आपके लिए। So let's start. Normal line at a point. Normal equation आपने इससे पहले चैप्टर में पढ़ी है। देन अब हम क्या करते हैं, normal line at a point. सबसे फर्स्ट ऑफ ऑल हम इसकी डेफिनेशन देखते हैं। Any line through a point P. जब कोई लाइन जो है वो हमारी through a point P on the curve पे perpendicular to the tangent to the curve at P is defined as the normal line to the curve at P. ये क्या बोल रहा है, सबसे पहले हम ये देखते हैं। ये हमें बोल रहा है कि हमारे पास कोई कर्व है, ये हमारी कोई कर्व है, इस कर्व पे हमारा कोई पॉइंट है P, और ये पॉइंट P जो है यहाँ पे एक टेंजेंट ड्रॉ करते हैं हम, ये ये हमारा टेंजेंट ड्रॉ कर दिया, ये हमारी पॉइंट P पे कोई परपेंडिकुलर आती है पॉइंट P पे, तो ये हमारी क्या बन जाएगी, normal line to the curve at P। ये क्या बोला इन्होंने, any line through a point P, ये कोई कर्व है, इस कर्व पे ये कोई पॉइंट है P, एंड ये हमारा क्या है, एक टेंजेंट ड्रॉ कर लिया हमने और ये इसके परपेंडिकुलर है, तो ये हमारा क्या बन जाएगा, normal line to the curve at P। ये हमारी क्या बन जाएगी, नॉर्मल लाइन। इसके लिए हमारे पास कुछ फॉर्म ऑफ डेफिनेशन है, वो हम देखते हैं। सबसे पहले वो क्या है, लेट्स सी। ये देखो, there will be infinite number of such normal line draw point through P पे। हमारा जब जो पॉइंट कर्व पे P पॉइंट था उस पे हम infinite number of normal line डाल सकते हैं, क्योंकि उस पे इनफाइनाइट नंबर ऑफ टेंजेंट आएंगे, देन हमारे क्या हो जाएगी, infinite number of normal line आ जाएगी। And all these normal line on the normal plane, जो हमारी नॉर्मल लाइन जो है, नॉर्मल लाइन जो है वो हमारी लाई करेगी normal plane के अंदर, normal plane के अंदर। In other words, locus of the normal line at the point P of the curve is called the normal plane at P. जो हमारी नॉर्मल लाइन जो है वो हमारी जो वो पाथ लेगी वो हमारा क्या होगा, normal plane बनेगा। ठीक है, लेट्स सी आगे हम नॉर्मल लाइन की, normal plane की इक्वेशन देखते हैं क्या होती है। पीछे आपने पढ़ा था normal plane की इक्वेशन होती है हमारे पास capital R vector minus small R vector dot R vector dash is equal to zero. और आर वेक्टर डैश को हम क्या बोल सकते हैं, R vector dot is equal to zero. इसकी ये हमारी नॉर्मल की इक्वेशन थी। अब हमारे पास नॉर्मल में टू फॉर्म होती है, first of all principal normal and binormal. Principal normal क्या होती है, देखो, the normal which lies in the osculating plane at a point on the curve is called the principal normal at P. जब हमारी जो normal plane है, जो नॉर्मल लाइन है, वो हमारी लाई करेगी ऑस्कुलेटिंग प्लेन में, देन हम क्या बोलेंगे उस प्लेन को? Principal normal at point P पे। और unit vector along principal normal के क्या होता है? Unit vector N n cap. और उसके बाद आता है binormal. The normal which is perpendicular to the osculating plane at a point is called the binormal. जब हमारी जो नॉर्मल लाइन है वो नॉर्मल हमारी लाई करेगी ऑस्कुलेटिंग प्लेन में और परपेंडिकुलर भी होगी, देन हमारी क्या बनेगी? बायनॉर्मल। बायनॉर्मल को हम कैसे डिनोट करते हैं? बी कैप से। आपने X Y Z X axis plane पे एक्स वाई जेड हमारे पास पॉइंट होते हैं, उसमें हमारे यूनिट वेक्टर क्या होते हैं? I cap, J cap and K cap. Same as इसमें वही चले गए हमारे पास। इसके लिए हमारे पास कुछ इंपॉर्टेंट ऑब्जर्वेशन होती है, वो देखते हैं। Binormal is perpendicular to the principal normal. क्या बोल रहा है ये कि प्रिंसिप बायनॉर्मल जो होता है वो परपेंडिकुलर होता है principal normal के। ये देखो, जब principal normal है वो हमारा लाई करता है ऑस्कुलेटिंग प्लेन में, एंड बायनॉर्मल जो है वो भी ऑस्कुलेटिंग प्लेन में लाई करता है हमारा। तो जब ये भी ऑस्कुलेटिंग प्लेन में है और ये भी ऑस्कुलेटिंग प्लेन में है, तो बायनॉर्मल जो हो जाएगा वो परपेंडिकुलर हो जाएगा principal normal के। सेकंड पार्ट देखते हैं, since principal normal lies in osculating plane, जो principal normal है वो लाई करता है ऑस्कुलेटिंग प्लेन में and also line in normal plane. अगर वो ऑस्कुलेटिंग प्लेन में लाई करेगा तो ऑस्कुलेटिंग प्लेन क्या होता है? normal plane, तो वो normal plane में भी लाई करेगा। Therefore principal normal is line of intersection of osculating plane and normal plane. जो हमारा principal normal है वो हो लाइन होगा किसके? ऑस्कुलेटिंग प्लेन में भी और normal plane में भी। इसका मतलब क्या होगा कि principal normal जो है वो इंटरसेक्शन होगा, लाई करेगा intersection of osculating and normal plane में, ठीक है। Osculating plane at a point of the curve, जो ऑस्कुलेटिंग प्लेन है हमारा वो curve contain the tangent to the curve at point and also he principal normal. जो हमारा ऑस्कुलेटिंग प्लेन में टेजेंट आएगा वो हमारा principal normal होगा। और यहाँ क्या बोल रहा है ये, binormal to a curve at a point lie on the normal plane to the curve at the point and is perpendicular to the osculating plane of the curve at that point. ये क्या बोलता है यहाँ पे, ये बोल रहा है कि जो बायनॉर्मल है वो हमारा ऑस्कुलेटिंग प्लेन में लाई करेगा एंड principal normal भी हमारा ऑस्कुलेटिंग में लाई करेगा। देन यहाँ हमने ऊपर पढ़ा था कि binormal is a perpendicular to the principal normal, तो वही बात ये बोल रहे हैं, ठीक है। इसके लिए हमें अब आगे देखते हैं fundamental unit vector of fundamental planes. हम फंडामेंटल यूनिट वेक्टर देखते क्या होते हैं। The unit vector along the tangent, principal normal and binormal. हमारे पास एक्स एक्सिस प्लेन पे यूनिट वेक्टर क्या होते हैं, I J K same as वही हो गई ये tangent principal normal and binormal. Tangent vector को हम टी कैप से डिनोट करते हैं, principal normal को एन कैप से एंड बाई नॉर्मल को बी कैप से। Denoted by T N cap, T cap, N cap and B cap respectively and they form the orthogonal right handed triad of vector thus. जब हम इनका डॉट प्रोडक्ट करते हैं देन हमारा क्या होता है, ज़ीरो के इक्वल आता है। सेम एज जैसे हम आई जे एंड के कैप को डॉट प्रोडक्ट करते हैं तो क्या आती है, ज़ीरो के इक्वल, और आई इंटू के की करते हैं या आई इंटू जे की करते हैं देन हमारे किसके इक्वल आती है, आई इंटू के क्रॉस प्रोडक्ट करते हैं आई क्रॉस जे तो क्या आएगा, के के के, के कैप के इक्वल आता है। सेम एज वही एप्लीकेशन इसमें फॉलो करेंगे, T cap dot N cap is equal to zero, N dot B is equal to zero, B cap in dot T cap is equal to zero and T cap into N cap is equal to B cap के इक्वल आएगा, सेम एज आगे हो जाएगा। The vector T cap N cap B cap at any point on the curve are called the fundamental unit vector of the given curve. हमारे कर्व के क्या है, ये फंडामेंटल यूनिट वेक्टर है, ठीक है। फंडामेंटल यूनिट वेक्टर जो है, अब हम करते हैं फंडामेंटल प्लेन्स। फंडामेंटल प्लेन्स क्या होते हैं, थ्री टाइप के होते हैं, osculating plane, normal plane and rectified plane. Associated with each point of the curve are known fundamental planes. उन्हें क्या बोलते हैं हम, फंडामेंटल प्लेन्स, ठीक है। ये हमें ज़्यादा डीपली करने की नीड नहीं है, ये आप देख लो कि फंडामेंटल प्लेन्स जो हमारे थ्री टाइप्स के होते हैं, osculating plane, normal plane and rectifying plane. ये आपको याद करने होंगे। इक्वेशन ऑफ ऑस्कुलेटिंग प्लेन की क्या होती है, capital R minus small R vector dot B cap is equal to zero. Equation of normal plane की देख लो, capital R minus R vector dot R cap is equal to zero. And rectified plane की इक्वेशन क्या होती है, capital R minus small R vector dot N cap is equal to zero. ये आपको सिर्फ रिजल्ट याद कर लेना आपने, और कोई ज़्यादा नहीं है। Direction of principal normal and binormal, हम direction of principal normal and binormal देखते हैं अब क्या होता है। डायरेक्शन रेशो ऑफ बाई नॉर्मल क्या होती है, since binormal is perpendicular to the osculating plane and osculating plane is perpendicular to the vector. हमारे पास वेक्टर आर वेक्टर क्या होता है, X I cap plus Y J cap plus Z K cap होता है। तो आर वेक्टर का डिफ्रेंशिएट क्या हो जाएगा, X X dot I cap plus Y dot J cap plus Z dot K cap, और उसका डबल डिफ्रेंशिएट करते हैं तो X double dot I cap plus Y double dot cap double dot J cap plus Z double dot K cap. अब हम इसका क्या करेंगे, cross product, binormal is parallel to the vector of R vector dot cross product R vector double dot के इक्वल होता है। क्रॉस प्रोडक्ट कर देंगे, क्या आएगी, ये इक्वेशन आ जाएगी। तो ये हमारी क्या हो जाएगी, direction ratio of the binormal क्या बनेगी, Y dot Z double dot minus Y double dot Z dot, Z dot X double dot minus Z double dot X dot, X dot Y double dot and X double dot Y dot. ये हमारी क्या हो गई, direction ratio of the binormal. ये आपको याद रखनी होगी।
If parameter are the arc length then direction ratio of binormal are given by this. अगर हमारी parameter of arc length S है देन हमारी डायरेक्शन रेशो ऑफ बाइनॉर्मल क्या हो जाएगी, Y dash Z double dash minus Z dash Y double dash, Z dash X double dash minus Z dash X dash, X dash Y double dash minus X double dash Y dash. ये हमारी क्या हो जाएगी direction ratio of binormal when जब arc length of S parameter में होगी। Direction ratio of principal normal क्या होगी, principal normal is perpendicular to tangent and the binormal, therefore principal normal is parallel to cross product. Cross product के पैरेलल होगी हमारे पास R vector dot cross product, R vector dot cross product, R vector double dot के इक्वल होगी। तो आर की वैल्यू हमारे पास पता है हमें, R vector dot cross product, R vector double dot हमने अभी फाइंड आउट किया था binormal direction ratio of binormal, तो यह वैल्यू पुट कर देंगे। और आर वेक्टर डॉट क्या होता है, X dot Y dot and Z dot, इसकी सॉल्व करेंगे इस इक्वेशन को तो देन क्या आ जाएगी हमारे पास दिस इक्वेशन। ये क्या है हमारे पास, direction ratio of principal normal are given by this. If the parameter of arc length S then D R by D S and R vector dash is unit vector along the tangent. अगर हमारे पास parameter of arc length S है देन हमारे पास फंक्शन क्या हो जाएगा D R by D S. इसको हम क्या बोल सकते हैं आर वेक्टर डैश, ये क्या है हमारा unit vector along the tangent के। तो R vector dash dot product R vector dash is equal to one. Differentiate करेंगे अगर इसका विद रिस्पेक्ट टू एस में, देन क्या हो जाएगा first as it is second का differentiate D R by D S and D R by D S, same as again कर देंगे इसका, then D R by D S वाले कोफिशिएंट एक साथ ले लेंगे एंड आर वेक्टर वाले एक साथ ले लेंगे। देन यहाँ से हमारी इक्वेशन क्या आ जाएगी this two R vector dash dot R vector dash double dash is equal to zero. इसको हम क्या बोल सकते हैं R vector dash dot R vector double dash is equal to zero, which show that the vector R vector double dash is perpendicular to R vector dash, hence the principal normal will be parallel to R vector double dash. Direction ratio of principal normal क्या हो जाएगी X double dash Y double dash and Z double dash. अब हम करते हैं curvature. What is curvature? Curvature definition देखते हैं कर्वेचर की। Curvature of the curve at a point is defined as the arc rate of rotation of the tangent. आपने कर्वेचर हमने क्या किया था अभी तक कि कर्वेचर क्या होता है हमारा, जो कर्व होती है उस पर जो टेजेंट ड्रॉ करते हैं वो कितने एंगल पे वो रोटेट करता है, वो हमारा क्या फाइंड आउट करेंगे हम, वो क्या होता है हमारा curvature. Let A be the fix point and P S and Q S plus del S be the two neighbouring point of the curve so that A B is equal to S and A Q is equal to S plus del S. ये हमारे पास एक कर्व है, ये कर्व पे पॉइंट पी है, ये हमारे पास क्या है, टेंजेंट ड्रॉ कर देते हैं हम। ये ए से पी हमारा पॉइंट कर्व क्या हो जाएगी, एस, एंड ए क्यू क्या हो जाएगी, S plus del S. Suppose del theta is an angle between the tangent to the curve at point P and Q. P and Q के बीच में ये टेंजेंट जो, ये मतलब जो टेंजेंट जो कर्व है ये हमारा एक एंगल बनाता है, angle theta. Average curvature of arc P Q, average curvature of arc P Q क्या आ जाएगा हमारे पास, del theta by del S क्या हो जाएगा, ये क्या है हमारे पास, डेल थीटा डी थीटा क्या है हमारे पास, total rotation and D S क्या है, आर्क ऑफ पी क्यू। तो प्रेसिडिंग लिमिट क्या हो जाएगी, क्यू टू पी, तो curvature P is equal to limit del S tend to zero d theta by D S. The magnitude of curvature is denoted by, जो हम मैग्नीट्यूड कर्वेचर का मैग्नीट्यूड जो है डिनोट करते हैं हम के कापा से, ठीक है। Thus curvature at point P is given by kappa is equal to d theta by D S बोल सकते हैं हम। डी थीटा हमारे पास क्या है, total rotation, and D S क्या है हमारे पास, आर्क ऑफ पी क्यू। तो कापा मैग्नीट्यूड क्या आ जाएगा, kappa is equal to d theta by D S. Reciprocal of curvature is called radius of curvature is denoted by rho. हम रेडियस ऑफ कर्वेचर का कैसे फाइंड आउट करते हैं, rho is equal to one by kappa d theta by D S, means rho is equal to D S by d theta. To find the expression for the curvature kappa at a given point of the curve, इसका आप डायरेक्ट के रिजल्ट याद कर लो कि ये हमारा क्या होता है, d theta d T cap divide by D S magnitude is equal to D S d by D S differentiate करें कि D R by D S का मैग्नीट्यूड इज इक्वल टू क्या होता है, आर वेक्टर डबल डैश के मैग्नीट्यूड के इक्वल होता है। ये हमारा क्या है, कापा। ये कापा क्या, क्या फाइंड आउट किया है हमने, ये यहाँ से देखो, to find the expression of curvature K at given point of the curve. ये हमने किसी पॉइंट कर्व के किसी पॉइंट पे कर्वेचर फाइंड आउट किया है। इसकी आपको डायरेक्ट रिजल्ट याद कर लो, इतना डीपली करने की नीड नहीं है। रिजल्ट क्या है, kappa is equal to R double dash, R vector double dash का मैग्नीट्यूड। उसके बाद हम करते हैं टॉर्जन। टॉर्जन क्या होता है, डेफिनेशन देखते हैं। The arc rate of rotation of the binormal at P on the curve is define the torsion vector of the curve. जब हमारा उसमें हमने क्या किया था कि प्लेन पे, तो अब हम क्या करेंगे, ये बाइनॉर्म, बाइनॉर नॉर्मल एट है पी पे, हम देखते हैं कि एंगल हमारा कितने उस पर मूव कर रहा है, रोटेट कर रहा है, देन हमारे पास क्या हो जाएगा, टॉर्जन। इसकी हमें रिजल्ट याद रख लेना। इसको हम कैसे रिप्रेजेंट करते हैं, टो से। Tau is equal to d phi by d S. और टो का हमें रेसिप्रोकल रेडियस ऑफ टॉर्जन निकालना हो, देन हम क्या करेंगे, वन बाय टाउ। ठीक है, आगे हम करते हैं expression for torsion to the curvature at the given point. अब हम किसी कर्व के पॉइंट पे टॉर्जन फाइंड आउट करेंगे। इसके लिए हमारे पास क्या है result, tau is equal to d B cap by d S का मैग्नीट्यूड। ये रिजल्ट याद कर लेना, हमारे आगे सारे रिजल्ट ही यूज होने हैं। लेट्स सी स्क्रू कर्वेचर क्या होता है, डेफिनेशन देखते हैं स्क्रू कर्वेचर की। The arc rate at which of the principal normal change the direction. जब हमारा जो आर्क है वो हमारा रोटेट करता है एंड principal normal पे वो डायरेक्शन चेंज कर लेता है, d N cap by d S as P R move along the curve is called screw curvature vector. क्या बनता है वो हमारा screw curvature vector. And magnitude क्या होता है उसका, under root of kappa square plus tau square. अब हम आगे करते हैं, अब हम करते हैं Serret Frenet formula. Serret Frenet formula हम क्या करेंगे, ये पीछे हमने किया था कापा टाउ, ये आपने सिंबल तो याद कर ही लिए, सिंबल तो आप नोन हो ही गए हो सिंबल। अब हम मैं आपको ये पार्ट फर्स्ट और सेकंड करवा देती हूँ, थर्ड पार्ट आप ट्राई कर लेना। D T cap by D S is equal to kappa N vector. We denote unit vector along tangent d R by D S is और टी कैप बोल सकते हैं हम। टी कैप का मैग्नीट्यूड इज इक्वल टू क्या होगा, वन के, T cap dot T cap is equal to one. यहाँ से हम differentiate with respect to S करेंगे तो टी कैप करेंगे और टी कैप का फिर दोबारा डिफ्रेंशिएट करेंगे, डिफ्रेंशिएट करेंगे देन हमारे पास इक्वेशन क्या बन जाएगी, T two T cap dot T cap dash. यहाँ से हम जो डी वाली फॉर्म आ जाएगी उसको एक साइड ले लेंगे एंड टी वाली को एक साइड ले लेंगे। देन हम टी को तो कंपेयर कर लेंगे, टू टी हो जाएगा एंड टी डी डिफ्रेंशिएट वाली टर्म को हम क्या बोल सकते हैं, टी कैप डैश। ये हमारे पास किसके इक्वल हो जाएगी, ज़ीरो के। तो यहाँ से हम क्या प्रूव करते हैं कि T cap dash is perpendicular to T के होता है। इक्वेशन ऑफ ऑस्कुलेटिंग प्लेन क्या होती है, इक्वेशन ऑफ ऑस्कुलेटिंग प्लेन होती है capital R minus small R vector R vector dash R vector double dash is equal to zero. तो इसको हम क्या रिटर्न कर सकते हैं, capital R vector minus small R vector T cap T cap dash is equal to zero. It show that T cap dash lies in the osculating plane which is perpendicular to the binormal B vector के। जब हमारी टी डैश जो है वो ऑस्कुलेटिंग प्लेन में लाई कर रही है, देन हमारी क्या, हम क्या बोल सकते हैं कि ये परपेंडिकुलर एंड परपेंडिकुलर है तो बाइनॉर्मल भी होगी। तो इसका यूनिट वेक्टर क्या होगा, बी के इक्वल होगा। Then T cap dash is perpendicular to both T cap and B cap के। T cap dash is parallel to T cap into B cap is equal to किसके आ जाएगा, एन कैप के। क्रॉस प्रोडक्ट में हमने की थी पीछे। तो टी कैप डैश का मैग्नीट्यूड क्या था, equal to R vector double dash के। आर वेक्टर डबल डैश हमारे पास किसके इक्वल था, इज इक्वल टू कापा के पीछे हमने रिजल्ट किया था। लेट्स सी, मैंने बताया था कि kappa is equal to R vector dash double dash का मैग्नीट्यूड के इक्वल है। यहाँ से हमने क्या फाइंड आउट किया था, कर्वेचर वेक्टर ऑफ कर्व, ठीक है। लेट्स सी, तो यहाँ से हम क्या कर देते हैं, T double T cap dash का magnitude is equal to kappa. T cap dash is equal to हम बोल सकते हैं plus minus kappa N vector. We choose the direction of n cap such that curvature k is always positive. T cap dash is equal to k n cap बोल सकते हैं, D T by D S is equal to K N cap. Proof second देखते हैं। Since T cap and B cap are perpendicular vector है, then dot product is equal to zero हो जाएगी। डिफ्रेंशिएट करेंगे, सेम वही टर्म आ जाएगी, टी कैप टी का एज इट इज़, बी का डिफ्रेंशिएट प्लस टी का differentiate and B cap as it is is equal to zero. यहाँ से हम T cap and B dash plus T cap को हम क्या बोल सकते हैं, kappa N cap dot B cap is equal to zero. N dot B is equal to क्या होता है, ज़ीरो। तो ये वाली टर्म ज़ीरो आ जाएगी। Then T cap dot B B cap dash is equal to zero आ जाएगी। यहाँ से हम क्या प्रूव कर देते हैं, B cap dash is perpendicular to T cap के। तो we have B cap dot B cap is equal to one के। तो इसका डिफ्रेंशिएट करेंगे तो two B cap and B cap dash is equal to zero आ जाएगी। यहाँ से प्रूव हो जाएगा कि B dash cap is perpendicular to B. From equation second and third is B dash cap is normal to plane containing T cap and B cap. तो यहाँ से हम क्रॉस प्रोडक्ट कर देंगे, B cap cross product T cap is equal to N cap के आ जाएगी। तो यहाँ से B dash cap का मैग्नीट्यूड क्या हो जाएगा, D B cap by D S का मैग्नीट्यूड, इसको हमने क्या बोला था पीछे, टो, तो बी कैप डैश क्या आ जाएगा, is equal to plus minus tau N unit vector, D B cap by D S is equal to plus minus tau N vector हो जाएगा। Equation B. By convention direction of B dash cap is taken opposite to N cap, D B cap by D S is equal to minus tau N unit vector हो गया। अब आप पार्ट थर्ड अपने आप ट्राई कर लेना। ये पार्ट थर्ड में आपका क्या गिवन है, क्या फाइंड आउट करना है, ये देख लो। D N cap upon D S is equal to tau B cap minus K T cap, हमें ये प्रूव करना है। ये आप ट्राई कर लेना, अगर कोई डाउट हो तो ले लेना। Thank you. अब हम आगे जो है नेक्स्ट लेक्चर में देखते हैं, तब तक आप पीछे ये ट्राई कर लेना, अगर कोई डाउट हो तो बताना।